नमस्कार, आपका मेरे चैनल Dhaagon Ka Khel में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको तीन रंगों से बहुत प्यारा सा डिज़ाइन बताने जा रही हूँ। इसमें कोई भी मेहनत नहीं है। सबसे पहले बॉर्डर तैयार करेंगे। बॉर्डर तैयार करने के बाद दूसरा कलर लगाएंगे। यहाँ जो बेस कलर है जिसका बॉर्डर बना है उसका एक फंदा स्किप करेंगे और जो धागा लगाना है, जैसे क्रीम कलर का मैंने यहाँ लगाया है तो क्रीम कलर से एक फंदा बुनेंगे और फिर रेड कलर के एक फंदे को स्किप करेंगे। क्रीम कलर का एक फंदा बुनते हुए पूरी सिलाई पूरी करेंगे। हमारी डिज़ाइन वाली पहली सिलाई हो गई। अब दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से हमें फिर तीसरा कलर ऐड करना है। ये तीसरा ब्लू कलर का कलर मैंने ऐड किया है। अब यहाँ देखिए क्रीम कलर से पहले फंदा बुना हुआ है सीधी सिलाई में, और ये रॉन्ग साइड से हमें क्या करना है कि क्रीम वाले फंदे को स्किप करना है और रेड वाले फंदे को बुना हुआ है। जिसको स्किप किया है उसे बुनना है और जो बुना हुआ फंदा है उसे स्किप करना है। इसी तरीके से बुनते हुए हम पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है, मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। पहले लाइक कर ही दें, फिर पूरा वीडियो देखें। वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखें, आपको डिज़ाइन बनाने में आसानी होगी। ये देखिए रेड वाले को बुन के ब्लू कलर से बुनना है और क्रीम वाले को स्किप करते हुए ये सिलाई पूरी हो गई। इस तरह का डिज़ाइन बच्चों के स्वेटर में बहुत सुंदर लगता है। सारे बचे हुए ऊन यूटिलाइज हो जाते हैं। अब देखिए क्रीम और ब्लू कलर का तो बन गया। अब इस सीधे हाथ के साइड हमारा ब्लू कलर आया और रेड कलर आया, तो ब्लू से तो बुनना नहीं है, ब्लू तो ऑलरेडी हो चुका है, तो अब रेड लगाना है, रेड वाला लगाना है, ब्लू स्किप करना है। बस सिंपल सा ही यही रूल है इसमें कि जिस धागे से बुनाई हो गई है उस, उस कलर वाले फंदे को स्किप करेंगे और फिर जो दूसरा धागा है इस साइड उसी से पूरी सिलाई कंप्लीट करेंगे बुनते हुए फंदे को। अब देखिए रॉन्ग साइड में, अब देखिए, आप देखिए, अब बताइए अब किस साइड से बुनाई होगी। ये रेड से बुना गया है और क्रीम रेड और क्रीम है। अब किससे बुनाई होगी? अब देखिए अब क्रीम से बुनाई होगी। रेड से तो हो चुका है, तो अब क्रीम बचा है तो क्रीम से बुनाई होगी। क्रीम से ब्लू वाले को बुनना है और रेड वाले को स्किप करना है। अब देखिए चार सिलाई हमारी पूरी हो गई, लेकिन यहाँ पे कोई भी डिज़ाइन पता नहीं चल रहा है। पांचवी सिलाई में फिर ब्लू कलर से बुनना है और क्रीम को स्किप करते हुए पांचवी सिलाई कंप्लीट करनी है। जैसे जैसे आगे बढ़ेगा उसके बाद तब थोड़ा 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 पता चल रहा है डिज़ाइन। देखिए इस तरीके से यही पैटर्न हमें बार बार दोहराते चले जाना है हर सिलाई में।
जैसे ये लंबा होते चले होगा, डिज़ाइन अच्छे से पता चलेगा। बनने के बाद ये डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत लगता है। इसे बच्चों के स्वेटर में सिर्फ सामने की तरफ भी डाल सकते हैं या आगे पीछे दोनों साइड डाल सकते हैं, या फुल स्वेटर बना रहे हैं तो स्लीव भी बना सकते हैं इसका। आपके घर के सारे बच्चे खुचे ऊन इस डिज़ाइन में यूटिलाइज हो जाएंगे। देखिए इस तरह का डिज़ाइन पता चलेगा स्वेटर बनने के बाद। अगर आपको बुनाई में कोई इंटरेस्ट नहीं है तब तो आपको लगेगा कि अरे छोड़ो हटाओ फालतू काम है, लेकिन अगर आप बुनाई में ज़रा भी इंटरेस्टेड हैं तो ये आपको बहुत ही पसंद आने वाला है। देखिए बनने के बाद ये इस तरीके से आएगा। पूरे स्वेटर में इसका डिज़ाइन और भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। इसमें सिर्फ यही ध्यान देना है कि जिस जिस धागे से फंदा बुना हुआ है उसे दूसरी अगली सिलाई में स्किप करना है और जो फंदा पिछली सिलाई में स्किप हुआ है उसे बुनना है। और धागे का ये है कि जिस धागे से सिलाई में बुना हुआ है उस धागे को छोड़ के फिर दूसरे कलर वाला जो दो एक साइड में दो कलर आया, ये रेड आया, रेड को छोड़ देना है, रेड से बुना हुआ है, क्रीम आया तो क्रीम से बुनना है, रेड को स्किप करना है और ब्लू वाला बुनते चले जाना है। जो बुना गया है पिछली सिलाई में उसे स्किप करना है और जो नहीं बुना हुआ है उसे बुनना है। देखिए यहाँ क्रीम और ब्लू आया तो अब क्या करना है, यहाँ पे क्रीम से तो बुना गया है, ब्लू बचा हुआ है, ब्लू तो ब्लू से बुनना है और क्रीम को स्किप करना है और रेड को ब्लू से बुन देना है। बस यही सिंपल सा है। इसे आप बनाइए, अपने छोटे घर के छोटे बच्चों के लिए बनाइए, एक बार इसे ज़रूर बनाइए और बनाने के बाद डिज़ाइन कैसा लगा, बनाने में क्या दिक्कत आई, मेरे साथ ज़रूर शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।